हालो फ्रेंड्स स्वागत है आप सबको आपको अपना चैनल वाइड न लिस पे तो हमारा यह जो प्रिविएस येर का साल्व पेपार सिरीज में यह हमारा आज शुरू करने जा रहे हैं जून 2011 का पेपर 2 ओके तो बिनादेरी करते हुए चलते हैं स्टार्ट करते हैं स्टाइराभा गंदी ! डेस्टराइब। हिमचलव आज रृच्म और जो फिलोसॉफिकल अनर्पिस्ट यह प्लेटरियनौ धिred मेरा लीटरियन वीरा अाध्य में गालें यहां। भेविए mobस्विकल अनरकिस्ट यह जंञा आध स्टाएब के लिड़िये में उसका रॉट through the stages of thesis and this is antithesis and synthesis consciousness is the essence of the creation and driving force of development the above view is associated with ये व्यूज किनके दरा दिया गये था तो ये किस से associated है ये हमारा हेगल के द्वारा ठीक है अप्शन C हो जाता है हमारा अंसर हेगल दन चलते हैं next question who of the following is considered to the to be one of the intellectual godfathers of neo-liberal capitalism okay तो इसका जो राइट अंचर है ये हमारा एफे हाइग option B ठीक है then next question as against Marx's view that with the expansion of capitalism the middle class will vanish away the first thinker to have given the idea that the middle class will not wider wider aware and increasing popularization of the proletariat will not take place was इसका जो राइट अंचर है ये हमारा हो जाता है हमारा बॉन्स्टेन ओके option B हो जाता है हमारा राइट अंचर दन चलते हैं next question में question number five okay question number five में दिया हुआ है दो फिफ्थ फ्रेंच रिपब्लिक वाजे टेलो मेड कॉन्सेशन बाई चाल्स दी गोले ये किनके दोरा ये कॉमेंट दिया हुआ था ओके तो इसका जो राइट अंचर हो जाता है हमारा राइट अंचर दन चलते हैं okay option हमारा option C हो जाता है राइट अफ एक्जिकुटिव देन चलते हैं next question में question number six the term mixed political culture was used in the Indian context by रजनी कोथारी फ्रांसिस फ्रांक्लिन बेस सर्सिकर अंड मोरीस जोंस दो इसका जो राइट अंचर हो जाता है ये हमारा हो जाता है फ्रांक्लिन फ्रांसिस फ्रांक्लिन ओके फ्रांक्लिन देन हमारा next question पे चलते है question number eight the dominant approach in contemporary politics is structural functionalism, maxism, normative theory and new institutionalism तो इसका जो राइट अंचर हो जाता है हमारा new institutionalism, okay option D then चलते हैं next question में question number 9 the term federal figure option दिया है in the preamble to the Indian concession in part 3 of the Indian concession in article 368 of the concession then now we are in the Indian concession okay तो इसका जो right answer हमार हो जाता है यह है now we are in the Indian concession then चलते हैं next question में question number 10 legislative council of state can be abolished or created by legislative legislative assembly और council दो होसस होता है तो हमारा यह अभी तक का साथ इंडियान में साथ ही state में हमारा legislative council है तो आप मुझे यह comment section में बताएगा कि कौन कौन से state है जिनमे legislative council अभी चल रहा है तो यह legislative council कैसे create होता है और abolish होता है तो यह होता है पार्लियामेंट अन्दा रेकोमेंडेशन्स अफ लेजिसलेटिव असेम्बली अप दो स्टेट कांसेंड ओके तो इसका जो राइट अन्चर हो जाता है हमारा डी यह वाला ठीके देन चलते हैं नेक्स कोचिन में कोचिन नमबर इलेवन दो सोसियलिस्टिक अन्ड कम्मिनिस्ट बोयकोट्च अफ इसेम्बली अफ इन्डिया बिकर्ज यह हमारा हो जाता है दर वॉकर्स और पिजन्च वेर नोट आडिक्वेटली रिप्रेजेंटेड़े तो अप्शन डी हो जाते हैं हमारा राइट अन्छ जलते हैं नेक्स्ट कोस्टिन बे कोस्टिन नमबर ट्वेल दा इंडियान नाशनल आर्मी आई एन ए वाज फॉर्मड बाई जेनरल महांच सिंग तो यही है हमारा राइट अन्छ नेक्स्ट को अप्शन भी देख लेते हैं ठीके अप्शन देख लेते हैं सान्वाज खान, सुवाश चैंद्र बोश, रस्पीहरी बोश तो हमारा राइट अन्छ हो जाता है यह हमारा जेनरल महांच सिंग देन चलते हैं नेक्स्ट कोस्टिन में कोस्टिन नमबर थाटिन माक्सियान भी व्यूज ट्रिटिन इंटरनाशनल पॉलेटिक्स पर्सपेक्टिव से ओके एए है इसका राइट अन्छ है टेक्षे अन्दन कोस्टिन नमबर फ़र्टिन टी एच अ मासल्स थियोरी ओफ़ सिटीजन्शिप इज डिराइब फ्रॉम हीज स्टाडी आफ तो हमारा यह दिया हुए आप्शन दिया हुए है ग्रेट ब्रितिन दॉड़ डेवलीपिंग वर्ड दी उसे वेस्टन यूरॉप तो उसका जो राइट अन्छ हो जाता है यह हमारा हो जाता है ग्रेट ब्रितिन ओके छलते है नेक्श्ट कोसीं में कोसीं नमबर फ्रिफ्टिन लोकेस्ट पालिसी व तो यह हमारा क्या हुआ था पीभी नर्शिमा राउ ओके पीभी नर्शिमा राउ आप्शन C हमारा हो जाता है राइट अंच देन चलता है नेक्स्ट कोस्टिन में ओके देन कोस्टिन नंबर 16 अद दो फेज मिलिटरी इंडोस्ट्रियल कंपेक्स वाज कोईंड बाई अप्श आप्शन C हमारा हो जाता है यह है इस्टेन होए ओके अप्शन B हो जाता है हमारा राइट अंच देन कोस्टिन नंबर 17 वें प्रियूड डाबलु रिक्स सेद आट निपोटिजिम और फेबोरिटिजिम प्लेए डोमिनांट रोल इन दो मेंकिंग प्रिमास्टिक सोसाइधी तो इसका जो हमारा राइट अंच रही हो जाता है हमारा प्रिमास्टिक सोगेटी ओके अप्शन द Tong धियो जाते है हमारा राइट अंच फिरिक्टीक देन चलते है ने कोते हमे 8 रिफरीं दो प्रिंशिपल पे से किल अक्यृसरी in the happiness of his subjects lies his happiness in their welfare his welfare ओके तो अमारा option देख लेते हैं माक्या भेली मानू देन काउटिल्या देन चांद्र गुपता तो उसका जो राइट अंसर हो जाता है हमारा यह हो जाता है हमारा काउटिल्या ओके देन चलते हैं next question में question number 19 who regarded coordination as central core of management and says it implies harmonious ordining of parts ओके तो हमारा option दिया हुआ है Harvard Simon, Douglas M.C. Michael Gregor, then Elton Mayor and MP Follett तो हमारा इसका जो राइट अंसर हो जाता है हमारा MP Follett option D हो जाता है हमारा राइट अंसर तो चलते हैं next question में question number 20 the idea of committed bureaucracy in India was advocated by committed bureaucracy तो इसका जो हमारा राइट अंसर हो जाता है हमारा यह मुरार्जी देशाई ठीक है हमारा option D उसका राइट अंसर है committed बीरो क्या सी यह दिया आड़वगेटल हो था मुरार्जी देशाई के द्वारा ठीक है तो चलते हैं next question में question number 21 accession and reason दिया हुआ है देख लेते हैं accession में क्या दिया हुआ है accession में दिया हुआ है कि Machiavelli is anti-church but not anti-religion then उसका reason यह है because religion produces order as price brings fortune and success तो इसका जो राइट अंसर हो जाता है हमारा यह हो जाता है बोथ A and R are true but R is not correct explanation of A यह बोथ accession and reason ठीक है लेकिन R is का correct explanation नहीं है A का ठीक है ओके दिन चलते हैं next question में question number 22 given below are two statements one level as accession and other as reasons तो accession में दिया हुआ है the system of proportional representation may solve the problem of minority representation to some extent okay तो इसका reason यह है the system of proportional representation enables due representation to all types of groups based on ethnicity gender interest and ideologies तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है हमारा यह बोथ ही correct है and R is the correct explanation of A ठीक है तोसका हमारा राइट आंसर A हो जाता है then चलते हैं next question में question number 23 आससेशन देख लेते हैं आससेशन दिया हुआ है constructivism insists that international relations cannot be reduced reduced to social actions and interactions within material constraints as realism claims then उसका reason यह है because state interactions is not among fixed national interest but is to be understood as a pattern of actions and steps and is steps by identity over time okay तो उसका जो राइट आंसर हो जाता है हमारा यह हमारा बोथ ही correct है और आयर इसका correct explanation A का है तो हमारा option A इसका answer हो जाता है ठीक है then चलते हैं next question में question number 24 आससेशन देख लेते हैं क्या है considering its effectiveness and efficiency presidential system was a advocate for India in 1980s then उसका reason यह है consolidation politics could not sustain itself in India तो उसका जो हमारा राइट आंसर ही है चाता है हमारा A तो correct है लेकिन R is false तो इसका जो राइट आंसर है यह option C है ओके then चलते हैं last question आसका given below are two statements one leveled as accession and other leveled as a region accession ही है यह है कि Henry Fowell distinguished between public administration and private administration उसका region यह है he says that all undertakings observed the same general principles of administration ठीक है तो उसका जो हमारा right answer हो जाता है यह हमारा option D हो जाता है क्यूंकि हमारा A correct है लेकिन हमारा जो R है यह false है तो देख लेते है option D A is false बटा R is true ओके तो इसका हमारा option D हो जाता है answer ठीक है तो आज का यह paper यहीं पर रखते है आज का यह 25 question हम self कर चुके है तो next part में हम देखेंगे June 2011 का हमारा 26 ते लेकर 50 तक का question ठीक है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है और और आपके लिए यह beneficial है तो चैनल को subscribe कर लिजिए ओके जो जो राइट साइड में एक bell icon है उसे दवा दिजिए ताकि मैं जब भी आगे के जो हमारा वीडियो अप्लेड करूंगा तो आपके पास notification पहंच जाए ठीक है तो आप उसका benefit उठा सके और आपके दोस्तों को भी यह share कर देजिए अगा वीडियो ताकि उनने भी थोड़ा help हो जाए ठीक है और चैनल को लाइक कर दिजिए और अगर आपको अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कर दिजिए ठीक है और डिसलाइक क्यों किया यह भी बता दिजिए ताकि मैं इस वीडियो में फदर इंप्रूब्मेंट ला सकूं ठीक है आपके मताबक आपको जो भी अच्छा नहीं लगा डिस्लाइक करें और उसके क्यों डिस्लाइक करें वह बताएं ताकि मैं इंप्रूब्मेंट का सकूँ ठीक है ओके थैंक यूँ